थो सब्सक्राइब करते हूं और इस वीडियो जाधा जाधा शेयर भी कीजिएगा तो friends आता अपने में topic की और बारवरेंडे schedule और circular column तो friends सबसे पहले मैं आपको figure explain कर देता हूँ तो friends यहाँ पर मैंने एक column का यह example लिया हुआ है ठीक है यह column की die आया है 600 mm इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट से गया यहाँ से लेकर 600 mm एक column की die आया है और यह column का side view है ठीक है तो यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर की length कितनी 3.5 meter है और friends इसमें जो 20 प्राइट की गई है वो 8 mm die की बार यह ठीक है यहाँ पास यह ऐसे आपको दिख रही है प्राइट की गई है और यहाँ पास जो कि 150 mm center center spacing प्राइट की गयानी की तो टाइस के बीच की distance कितनी है 150 mm distance है ठीक है और इसमें जो main bar प्राइट की गई है यह जो आप यह देख रहे है six numbers of bar प्राइट की गई है वो है 16 mm की ठीक है 16 mm die की है तो फ्राइट समें column की यह length पता चल गई क्या है उसमें die of bar पता चल गई क्या क्या है और dice की भी die पता चल गई और यह duck leg देख लिए क्या है duck leg जो है 16 mm die की है जो की यहां लेकर यहां तक की यह length होती है उसे हम duck leg कहते है तो वो 16 mm है यहां D क्या है D die of bar है और इसमें जो cover provide किया गई है वो कितना 40 mm का है clear cover 40 mm ठीक है और main bar जो provide की गई वो six numbers of bar है 16 mm die की और ties जो है वो 8 mm die की वो अनेंड है 50 mm center to center distance पे लिए जो हमाँ formula वो क्या होगा length of column यानि की column की total length plus duck leg length minus bend तो length of column हमारी क्या है वो देख लिए यह length of column हमारी यहां से यहां तक है यानि की 3.5 meter है और यह duck leg length है वो कितनी है यहां से लेके यह इस point से लेके इस point तक वो कितना है 16 D है यहां पर क्यों की हुआ है formula में क्योंकि जो हम bend करते है तो वहां पर हम बास क्या होता है कि थोड़ा मतलब की expansion होता है बार बढ़ जाती है तो उसको हमें minus करना पड़ता है यहां पर हमने यह minus लिया हुआ है अग यह कितना होगा यह 2 D होगा तो बस length of column कितनी थी 3.5 meter उसे हम mm में लिख लेंगे तो 3500 हो जाएगा प्लस डग लेक लेंथ 16 D था तो 16 into D die-off bar 16 हो गया minus 2 into यानि कि 2 D था बेंड वाला तो 2 into 16 हो गया अब इसको हम solve कर लेंगे तो हमाई यहागा 3724 mm इसे मीटर में क्या लिख सकते हैं 3.72 meter तो हमें cutting length of main bar मिल गई अब टाइस की देख लिए कैसे हम करते हैं calculation टाइस जो है वह 8 mm 5 की ठीक है 150 mm center center distance पर है तो सबसे पहले में क्या करना है कि number of lateral ties की हमें निकालना है कि कितने numbers हमें use करना है ठीक है तो इसके लिए में करना क्या होगा length of column यानि की column की यह जो total length आप देख रहे हैं यहापस figure में यानि कि यहाँ से यहाँ तक की column की length है उसमें हमें divide कर देना किसी spacing से और plus one कर देना है ठीक है प्लस one क्यों कर रहे है क्योंकि one point हमें एक हमें कम पड़े आएगा है क्योंकि एक point हम छोड़ के calculation करते हैं तो इसलिए में plus one करना होगा ठीक है तो अब देख लिए calculation length of column करना था 3500 और center of center spacing 150 mm था ठीक है प्लस one तो आगे 23 numbers यानि कि जो numbers of lateral ties हमें चाहिए हो कितनी होगी column में 23 numbers ठीक है अब देख लिए cutting length of lateral ties वो देखे कैसे निकालेंगे 2 pi r ठीक है cutting length of lateral ties का हमाँ formula होगा 2 pi r plus 2 into hook length minus bend ठीक है यहाँ पे 2 pi pi की value तो हम निकाल लेंगे जो होती है 3.14 होती है 3.14 होती है pi की value में पता है r हमें निकालना है तो r हम कैसे निकालेंगे वो देख लिए आप r हमें निकालने के लिए क्या करना होगा कि यह जो हमारे tie वाला area ठीक है यह tie जो है ठीक है यह tie हो गई और यह total हमारा column ऐसे ठीक है यह ऐसे हमारा column है इस point से लेके और इस point तक यह कितनी length है हाँ हमें 600 mm हमें निकालना किया है इस point से इस point तक कि यह length हमें पहले यह निकालना पड़ेगा और r हमारा यहां तक का य यनि half है ठीक है 40 हो गया 2 x 40 minus क्या करना हो कि यह डाया, दोनों तरफ से half of डाया minus करना होगा तो minus हो जाएगा क्या 2 x 8 x 2 ठीक है, तो हजाएगा हमारा कितना, यह 600 डायने दीजिए, minus यह 2 x 40 हो जाएगा T minus 8 ठीक है, अब इसको अमसॉल कर लेंगे small d तो 512 ठीक है, यानि कि यह हमाई टाई है, इसके हमें डाया मिल गई ठीक है, अब हमें क्या करना है की हमें r निकालना, small r ठीक है, small r जोगे है, वबमीन formula में उस करना है, ठीक है, small r केरिए का हमें, d by 2 करना होगा तो d by 2 हो जाएगा, 500 by तो इसकल 2 आ जाएगा कितना हमारा 256 mm ठीक है तो 256 mm यह आर की वैलियो में मिल दी प्लस 2 x hook length hook length हमें कितनी लेना 10d ठीक है hook length हम 10d लेंगे जो भी इश्ट्रफ में या कहीं भी भी hook length लिया थी वो 10d लिया थी ठीक उसको याद रखिएगा आप लोग तो यह हमारा 10d हो जाएगा minus bend यहाँ bend कितना degree हो रहा हमारा 90 degree ठीक है तो इसलिए यहाँ पे minus 2 x 2d क्योंकि 2 bends होंगे एक hook में ठीक है तो 2 x 2d हो जाएगा बस अब देखिए calculation यह 2 pi r हो गया 2 x 10d यह hook length यहाँ मैंने note कर लिए minus 2 bend 2 bend है इसलिए 2 x 2d ठीक है 2d हो गया उसके बड़ 2 x pi की value 3.14 x r जो मैंने आपको बताया calculation करके 256 plus 2 x 10 x 8 ठीक है यह 8d की value हम आने रख दी minus 2 x 2 x 8 यह d की value क्योंकि जो small जो हम इस tie use करें वो 8 mm die की है ठीक है तो अब इसको हम solve कर लेंगे तो हमारा answer है कितना 1736 mm ठीक है और इसे meter मिले सकते है 1.736 meter ठीक है तो यह हमें मिल गया अब हम अपना क्या बार बंडिक schedule बना लेंगे अराम से बार चार्ट तो में बार हमारी shape कैसे रहेगा उसका L टाइप करेगा ठीक है यहाँ पर मैंने shape भी दिखा दिया है और डाया बार कितनी हमने use की थी में बार की 16 mm die की use की ठीक है नमबर से बार मैंने आपको पहली बताया 6 नमबर है और length हमारी उपर आई थी कितनी 3.724 ठीक है तो यह यहाँ नोट हो गिया और जो डाया 16 mm die की जो weight होता है ठीक है बार का प्रति मीटर हो कितना होता है 1.58 ठीक है तो फ्रांट टोटल कॉंटिटी निकालने के लिए में क्या करने होगा कि नमबर 6 ठीक है इससे multiply length into weight इन तीनों को multiply कर देंगे तो आज एका 35.27 kg ठीक है तो और इसी तरह lateral tie जो हमारी थी उसका shape यह आप देख रहे है ऐसा होगा और 8 mm die की थी numbers of ties जो हमारे आए थे 23 आए तो उपर calculation में आपने देखा था और length कितनी आई थी इसकी 1.736 मीटर में यह आपस आप देख रहे हैं ठीक है और जो 8 mm die का weight होता है प्रति मीटर कितना हो 0.4 होता है ठीक है तो बस अब हमें क्या करना है कि numbers ठीक है जो प्रति मीटर के हमायत है उससे और length का और weight प्रति मीटर तीनों का multiply कर देंगे तो आ जाएगा 15.76 kg यानि कि हमें थैंक यू सो मच्च